Hey guys, welcome to psych awareness. I hope आप सब अच्छे होंगे। जैसा कि मैंने कम्युनिटी पोस्ट करा था कि आज NGO की जॉब्स के बारे में बताने वाला हूँ, तो आज उसकी बात करूँगा। अच्छी और बिग रिक्रूटमेंट आई है ASER फाउंडेशन की तरफ से, जिसमें आप NGO ज्वाइन कर सकते हैं और वो भी गवर्नमेंट NGO है कि जो काफ़ी बड़ा NGO सर्वे के ऊपर रहता है। ASER का अगर आपने नाम सुना होगा, क्योंकि ये एनुअली एजुकेशन पर annual state of education report वगैरह एटसेट्रा निकालता रहता है हर ईयर। काफ़ी अवार्ड भी इस NGO को मिल चुके हैं। तो इसकी बात करेंगे कौन सी वैकेंसी है, कैसे अप्लाई करना है। तो आइए शुरू करते हैं हमारा आज का ये वीडियो। बात करते हैं वैकेंसीज़ की, जो आई है आपकी फुल टाइम वैकेंसी है ये आपकी। ये समझिए आपको इसमें दो साल तक आपको कमिटमेंट देना पड़ेगा, दो साल तक ड्यूरेशन आपको कंटिन्यू करनी पड़ेगी। जॉब फुल टाइम रहेगी आपकी। रिसर्च एसोसिएट की पोस्ट है जो आपके सर्वे यूनिट के अंदर रहेगी, जिसमें आपका फुल टाइम जॉब है और आपको रिपोर्ट्स करनी पड़ेगी हर बात में सीनियर रिसर्च एसोसिएट को अपनी। Frequently travel to rural location in different state across the country. आपको बिल्कुल समाज से जुड़ के काम करने का इसमें एक मौका मिलने वाला है। जितनी अगर आप साइकोलॉजी एस्पिरेंट है, अगर आपने अगर आपने साइकोलॉजी पढ़ी है, साइकोलॉजी स्टूडेंट है, तो आपने जितनी थ्योरीज पढ़ी है आपको उसको अप्लाई करने का ऐसा मौका आराम से बहुत अच्छा मिलने वाला है, क्योंकि आपको पूरे जो रूरल एरिया एरिया है उसमें रिमोट एरियाज़ में काम करने का मौका बहुत इसमें मिलने वाला है। जो आपकी सैलरी है वो इसमें आपकी फोर पॉइंट टू लाख पर एनम और negotiable as per experience and qualification. ये समझिए मिनिमम थर्टी फाइव थाउजेंड प्लस इसमें आपको सैलरी मिलेगी, पैंतीस हज़ार महीने की सैलरी आपको मिलेगी। फॉर्म को अप्लाई करने की लास्ट डेट है दस नवंबर। एक गवर्नमेंट जॉब की सैलरी से अच्छी सैलरी है इसमें पैंतीस हज़ार रुपये और का और साथ में बेनिफिट भी काफ़ी आपको इसमें मिलते रहेंगे। अब बात करते हैं इस ऑर्गेनाइजेशन की। ये ऑर्गेनाइजेशन वर्क क्या करता है, ये फोकस करता है outcomes and process education and other social sector पर, बिल्ड्स इंडिविजुअल कैपेसिटी और आपके अंडरस्टैंडिंग, कम्युनिकेशन एक्शन और जो भी स्कूल्स और सोशल एरियाज़ के ऊपर रिपोर्ट्स करती कि कितने बच्चे एजुकेटेड हैं, कितने नहीं हैं, क्या उनके बीच में गैप है एजुकेशन और नॉन एजुकेशन बच्चों के बीच में, उन सबके ऊपर रिपोर्ट्स निकालता है हर साल। अब जो पोजीशन आई है उसकी बात करते हैं। जो पोजीशन आपकी रिसर्च एसोसिएट की जो आई है आपके सर्वे यूनिट के अंदर, जिसमें आपके जो काम है वो देख लेते हैं। आपको be productive, आप participate in group work for the research associate based in Delhi. Communicate करना है कोऑर्डिनेटर एंड फील्ड एसोसिएट के साथ, आपको सर्वे करना है, आपको field pilot and translate survey and assessment materials and process, designing, conduct, manage training and associate. आपको सर्वे करना है सारे इसमें और रिसर्च का आपको इसमें काम करना है काफ़ी। अब बात सीधे बात करते हैं इसकी क्वालिफिकेशन की। क्वालिफिकेशन क्या मांगी इन्होंने, तो अगर आप सिर्फ ग्रेजुएट हैं किसी भी फील्ड से, minimum graduate in any field, तो आप अप्लाई कर पाएंगे। और आप बैकग्राउंड इन सोशल वर्क और एजुकेशन will be advantage, ठीक है। अब बात करते हैं वर्क एक्सपीरियंस की। वर्क एक्सपीरियंस में कुछ नहीं है। Experience and performance in internship will be considered, ठीक है। अगर आपने कोई एक्सपीरियंस है और अगर आपने इंटर्नशिप करी है तो अप्लाई करिए, एक एक ये आपको एडवांटेज मिल सकता है। अगर बट अगर आप फ्रेश ग्रेजुएट हैं तो भी आप अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। एक्सपीरियंस और इंटर्नशिप की कोई एसेंशियल नहीं है, ठीक है। अब बात करते हैं प्रीवियस, अगर आपने इससे पहले कोई जॉब करी है, कुछ एक्सपीरियंस है तो आपको प्रेफरेंस मिल जाएगी, बट ये एसेंशियल नहीं है, डिजायरेबल है, ठीक है। अगर आपने एक्सपीरियंस नहीं है, आपके पास कोई जॉब आपने पहले नहीं करी है तो भी आप अप्लाई कर पाएंगे।
अब बात करते हैं exposure to research and field work. अगर आपने इससे कोई फील्ड वर्क करा है और उसी के समथिंग इंटर्नशिप करी है फील्ड वर्क की तरह आपने, तो आपको एडवांटेज मिल जाएगी। बस कम्युनिकेशन की बात करें, reading, speaking and writing proficiency Hindi and English essential. Proficiency in other Indian language will be huge advantage. अगर आपको किसी लोकल लैंग्वेज आती है किसी एरिया की, तो आपको एक बहुत अच्छा एडवांटेज मिलने वाला है। अगर, अगर वो चीज़ आप, अगर आपको कोई लैंग्वेज आती है तो आप उसे अपनी सीवी पर ज़रूर ऐड करें, अगर आपको कोई लोकल लैंग्वेज आती है तो। Strong written and oral communication skill and correspond with diverse audience. आपको आपकी कम्युनिकेशन और रिटन स्किल स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए, क्योंकि आपको रूरल काम, रूरल एरिया में काम करना है, आपको अर्बन फैकल्टी एंड स्टूडेंट के साथ काम करना है, गवर्नमेंट ऑफिसर में काम करना मौका मिलेगा आपको, पार्टनर्स ऑर्गेनाइजेशन एक्सेट्रा में आपको काम करने का मौका मिलने वाला है। तो आपकी रिटर्न और कम्युनिकेशन स्किल अच्छी होनी चाहिए। और, और आपको लोकल लैंग्वेज अगर कोई आती है तो आपको उसका भी एडवांटेज मिलने वाला है। बात करते हैं आपको एम एस ऑफिस और कंप्यूटर का नॉलेज सबको होती ही आपको होनी चाहिए, और साथ में आप एबल हों मिनिमम सुपरविजन के अंदर वर्क करने के लिए, able to handle work pressure and deliver under tight schedule. ज़्यादा काम मिलेगा तो आप उसे करने के लिए प्रेशर उसके झेलने लायक हो। Take initiative and think innovatively, respect diversely and able to work. इनका ये जो जो ऑर्गेनाइजेशन के काम होते हैं वो उन्होंने लिखा है। Opening open to living a rural setting and basic facility and local population. अगर आपको कहीं बाहर जाना मिल बाहर जाना होता है लोग रूरल एरिया में वगैरह, तो आपको उसके लिए टी टी ए यानी ट्रैवलिंग अलाउंस वगैरह भी सबको मिलने वाला है आपको, और फूड एटसेट्रा भी इसमें आपको उसका पैसा मिलेगा, ठीक है। तो सब चीज़ों का ऐसा पैसा आपको मिलने वाला है। बात करते हैं अप्लाई की, तो to apply please write the job title. आपको ईमेल करना ये है इनकी email ID recruitment S R centre dot Gmail dot in. जब आप ईमेल कर रहे हैं अपना सीवी तो आप सब्जेक्ट लाइन में लिखें रिसर्च एसोसिएट सर्वे यूनिट, ज़रूर लिखना, क्योंकि अगर कुछ भी गलती हुई तो ये आपको रिजेक्ट कर देंगे डायरेक्ट। अपना सीवी बनाया नया, अगर आपने पुराना सीवी बनाया तो उसे अपडेट करें। जो जो चीज़ें इन्होंने मांगी हैं मैं आपको ये पीडीएफ दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, जो जो चीज़ें इन्होंने मांगी हैं आप उसे रीड करें और उसके अकॉर्डिंग अपना एक अच्छा सीवी बनाएं और इन्हें आप जब जाके इन्हें मेल करें, जिससे आपके चांसेस बढ़ जाएं आपका सीवी सेलेक्ट होने के। और साथ में जब आप ईमेल करें तो साथ में आपको एक एसओपी बनानी है। एसओपी मतलब स्टेटमेंट ऑफ पर्पस, की आपको डिस्क्राइब करना है कि how you make a good fit for this role. आप इस जॉब के लिए क्यों फिट हैं, क्यों अपने को आप एबल एबल समझते हैं जॉब के लिए, तो आपको वो 800 वर्ड में डिस्क्राइब करना पड़ेगा इन्हें। Please give specific example that align with the job requirement, ठीक है। आप जब इन्हें अपने सीवी मेल करेंगे तो आप सब्जेक्ट लाइन में लिखेंगे सबसे पहले रिसर्च एसोसिएट सर्वे यूनिट, उसके बाद अपना आप सीवी अटैच करेंगे और साथ में आप एक एसओपी लिखेंगे 800 शब्दों में कि आपको क्यों ये जॉब चाहिए और आप किस तरह किस लिए इस जॉब में अपने आप को फिट समझते हैं इस पोजीशन के लिए। Incomplete application will not be considered. Shortlisted candidate will be conducted for three substance. तीन तरह के राउंड होंगे, पहला टेलीफोनिक या स्काइप इंटरव्यू होगा आपका, फिर आपका रिटन असाइनमेंट और लास्ट में आपका फाइनल इंटरव्यू होगा। और सैलरी आपकी पैंतीस हज़ार समथिंग इसमें रहेगी, यानी four point two lakh per annum की सैलरी है। सारे फैसिलिटी मिलेगी आपको, आपको rural, urban, faculty, student, government department, partners, donors, organisations, different different area में काम करने का आपको मौका मिलेगा। तो एक बहुत अच्छी एडवांटेज है। आप फ्रेश ग्रेजुएट हैं या पीजी करा है आपने तो आप ज़रूर अप्लाई करें। आपके पास एक्सपीरियंस है तो अप्लाई करें। अगर आपने कोई भी इंटर्नशिप करी है तो भी अप्लाई करें। आप सब कुछ अपने सीवी में अच्छे से आप मेंशन करें, जो जो इनकी रिक्वायरमेंट है सबको आप पढ़ लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा इस वीडियो को, आप डाउनलोड करके सब कुछ पढ़ लेना। उसके बाद कोई अगर कोई क्वेरी रहती है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। बाकी वीडियो को सबसे ज़्यादा शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।